इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Samsung Galaxy F22 के software में कुछ ऐसे features के बारे में जो शायद आपको ना पता हूँ और अगर यह phone देना चाहते हैं तो definitely आपको यह features काफी help करने वाले हैं तो फिर चलिए वीडियो को शुरू करते हैं अब बात करें पहले feature से तो वह हमें मिल जाता है phone settings में हम अगर dialer पर जाते हैं और उसमें फिर settings पर जाते हैं यहां पर हमें call background का option मिलता है अब हमें जब भी कोई call आती है तो उसमें background शो होता है अब उसको भी इस phone में change कर सकते हैं और इसमें हमें कुछ चार options मिल जाते हैं जिसको हम apply कर सकते हैं call background के रूप में जो कि एक काफी अच्छा customization feature है तो अब definitely इसको apply कर सकते हैं अब बात करें next feature की तो वह हमें मिल जाता है answering and ending calls एक option में इसमें हमें answer automatically का option मिल जाता है तो हमारे पास अगर call आ रहा है और हमने Bluetooth earphone या फिर headset connect किया हुआ है तो दो से किन बात call जो है वो automatically answer हो जाएगी और हमें ऐसे ही कुछ call को pick or end करने के gestures मिल जाते हैं जो कि काफी handy है और हमें पर caller name read out करने का भी option मिल जाता है जो कि काफी handy है then हमें call display while using apps का option मिलता है इसमें हम जो call notification आता है उसको customize कर सकते हैं हमें इसमें तीन options मिल जाते हैं तो full screen definitely मैं recommend करता हूं आप pop-up या फिर mini pop-up पे select कर सकते हैं और easily आपको कोई app use करते हैं disturbance भी नहीं होगा call आने पर then बात करने next feature की तो वो हमें मिल जाता है record calls जिहां दोस्तों आप इस phone में call record कर सकते हैं without announcement जो कि एक काफी handy feature है और काफी साले लोग अपने phone में ये feature चाहते भी हैं तो Samsung हमें ये provide कर रहा है और इसमें automatic call recording का भी option है बात करें next feature की तो वो हमें home screen settings में मिल जाती है और जो कि है swipe down for notification panel तो आप home screen पर swipe down करने से notification panel को ला सकते हैं जो कि एक बहुत useful feature है और आपको daily usage में बहुत काम आने वाला है अब बात करें next feature की तो वो हमें मिल जाता है mobile hotspot में हमें यहापे band को customize करने का option मिलता है हमें यहापे 2.4 से 5 GHz का band use कर सकते हैं जिससे कि जो hotspot की accuracy है और speed है वो definitely improve होती है then हमें इसमें Wi-Fi sharing option मिल जाता है तो अगर हम किसी और Wi-Fi से connected है और हम अपने hotspot के थूरू किसी और device पर वो Wi-Fi share करना चाहते है तो वो भी अब इस पर possible है इसका मतलब यह है आप बिना password डाले दूसरे के phone में वो Wi-Fi connect कर पाएंगे अपने hotspot के थूरू फिर हमें इसमें hidden network का भी option मिल जाता है और काफी सारे और options हैं जो कि बहुत basic है self-explanatory है और काफी useful है जो next feature है वो हमें मिल जाता है sounds and vibration में इसमें basic options तो मिलते ही है हमें इसमें system sound and vibration control center मिल जाता है इसमें हम हर एक चीज की touch sound or touch vibration customize कर सकते हैं जो कि एक काफी अची बात है हमें sound quality and effects का भी option मिलता है हमें इसमें dolby atmos का support मिलता है जिसके बारे में मैंने अपने gaming review में बात की थी जो कि इतना useful नहीं था और हमें इसमें speaker के लिए equalizer भी मिल जाता है तो इसका उनलग यह है कि हम कोई particular app को select कर सकते हैं कि वो एक किसी दूसरे audio device पे हमेशा ही audio playback करें जो कि यह कितना जादा useful feature नहीं है लेकिन अगर आप Bluetooth device पे particular app से stream करते हैं तो आपके लिए definitely यह काफी useful होने वाला है तो अब मैं जब भी YouTube play करूंगा तो पहले मेरा जो device है वो एक Bluetooth headset के लिए रूण देगा और उसके बाद ही phone के speaker पे play करेगा audio जो कि एक handy feature है अब बात करें next feature की तो वो हमें मिल जाता है notifications में हमें notification pop-up style का option मिल जाता है जिसमें हमें brief और detailed के options मिल जाते हैं जो कि again self-explanatory है मैंने यहाँ पर brief select किया हुआ था और हमें brief pop-up settings में यहाँ पर edge lighting style का option मिलता है इसका मतलब यह है कि जब भी हमें notification pop-up में आएगा हम उसकी edge पर एक animation भी select कर सकते हैं जो कि एक काफी ज़्यादा customizable feature है और definitely मैं इसको काफी enjoy भी कर रहा था अपनी usage में इसके हम colors transparency और duration भी change कर सकते हैं फिर आपको advanced settings में काफी सारे options मिल जाते हैं हमें इसमें show battery percentage का option मिल जाता है जो की काफी handy रहता है देन हमें इसमें notification history का option मिल जाता है इसको on करने के बाद जो notifications की history है वो भी save हो जाएगी तो आपके notifications हैं जो important वो miss नहीं होगे दन हमें नीचे flash notifications को option का option मिल जाता है इसमें हम camera flash या फिर screen flash को on कर सकते हैं जब भी हमें नया no notification receive होगा definitely अब इसको अन कर सकते हैं बात करें next feature की तो वो हमें मिल जाता है display settings में हमें इसमे light or dark mode का option मिली जाता है हमें इसमें GRAC mode में settings में schedule तो हाइ मतलब 90 हर्ट दन हमें इस में आई कमफर्ट मोड मिल जाता है और जो बेसिक फीचर होते हैं वह मिल जाते हैं हमें एज पैनल्स का ओप्षें जाता है इसका मतलब यह है कि हमें राइट साइड पर वॉल्म रॉकर के पास एक लाइन शी शो होगी तो उस एज करने पर हम काफी सारी apps को assign कर सकते हैं और महां से shortcut के थुरू खोल सकते हैं जो कि एक काफी handy feature है देन हमें home screen settings में hide apps का option मिल जाता है तो हम किसी भी app को hide कर सकते हैं home screen से इस tool को use करके जो कि एक काफी useful feature है बात करें next feature की तो वो हमें biometrics and security में मिल जाता है जो कि है google play system update अब यह जो हमारा software update से जो security price update होता है उससे अलग होता है तो इसका update अलग आता है और इसके लिए हमें अलग से phone restart करना होता है तो definitely आप इसको check कर लिजिएगा कि आपका यह up to date है या नहीं और बाकी हमें जो biometrics के basic options होते हैं हमें मिली जाते हैं then बात करें next feature की तो वो हमें privacy में मिल जाता है हमें इसमें send diagnostic data और receive marketing information के options मिलते हैं जिसको मैं recommend करूँ है कि आप दोनों को off कर दें इससे आपकी जो data usage है वो track नहीं होगी और आपको ads भी काफी कम आएंगे बात करें next feature की तो वो हमें advanced features में मिल जाता है तो हमें इसमें काफी सारे options मिल जाते हैं like हमें इसमें quick share मिल रहा है जिसमें हम basically किसी भी android phone पे quickly data share कर पाएंगे जो कि हमारे nearby होगा basically कि यह जो share it वाला काम होता है यह सब वो कर रहे हैं हमें इसमें side key का option मिल जाता है जो हमारा power button इसको double press करने से हम कोई भी app को open करने का action enable कर सकते हैं या फिर हम यसमें camera को launch करने का action enable कर सकते हैं बात करें next feature की तो वह हमें motions and gestures में काफी सारे gestures मिल जाते हैं like हम इसमें double tap to wake double tap to sleep lift to wake और काफी सारे और other options हमें मिल जाते हैं जो कि definitely काफी useful है और हमें इसमें fingerprint gestures पी मिल रहे हैं तो basically आप इन सब gestures को use कर सकते हैं अपने experience को improve करने के लिए then हमें इसमें game launcher और dual messenger जिसे basic options में मिल जाते हैं then हमें इसमें नीचे swipe to call or text का option मिलता है इसमें हम basically किसी भी contact पे swipe करने पे एक action अनेबल कर सकते हैं right और left swipe दोनों पे तो यही थे इस phone में कुछ अच्छे और advanced features जो कि मुझे Samsung के one UI 3.1 core edition में मिले और definitely जो Samsung का one UI 3.1 है वो काफी जादा feature रिचे और हमें इसमें Samsung के pay mini का भी support मिल जाता है और इसमें काफी सारे तरह तरह के features मिल जाते हैं जो कि definitely हमारे experience को improve करते हैं इस phone में हमें Widevine 11 का भी support मिल जाता है तो Netflix और Amazon Prime पे HD streaming enabled है और YouTube पे हम 4K तक की वीडियो प्लेबैक कर सकते हैं बले ही screen जो है वो HD Plus है खेर यह सब मैं अपने review में कवर करने वा रहा हूं जो कि बहुत ही जल्द आने वाला है तो stay tuned रहे है मुझे उमीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंदाई होगी ये वीडियो आपको पसंदाई है तो इस वीडियो को like कर दीजे share कर दीजे अपने friends के साथ और subscribe को लिजे मैं चैनल को और मैं आपसे मिलता हूं अपनी next वीडियो में